नमस्कार दोस्तों आपका यूटूब चैनल में स्वागत है इस वीडियो में IBPS RRBPO यानि आफिसर स्केल 1 के प्री एक्जाम के क्वेस्चन डिसकस करूँगा और इस वीडियो में 10 सेप्टेंबर 2017 के सिप्ट 1 में पूछे गए नंबर सीरीज के क्वेस्चन डिसकस करूँग तो चलिए सुरू करते हैं सबसे फर्स्ट जो नंबर सीरीज का क्वेस्चन था वो था 131,67,35,19,11, question mark और 5 तो इसमें आप देखेंगे जो difference है वो कितना आ रहा है पहले तो 64 आ रहा है फिर 32 आ रहा है फिर 16 आ रहा है फिर 8 आ रहा है फिर 4 फिर 2 तो आप देख रहा है सीध से आधा आधा difference होता जा रहा है तो इस तरह से इसका answer हो जाएगा 7 next question है next question था 25,28,22,31 और 19 तो next number क्या होगा तो इसमें difference आप देखेंगे 3 का है 6 का है 9 का है 12 का है 15 का है तो इस तरह से जो answer होगा वो होगा 34 ठीक है क्योंकि 3-3 का difference इस difference में 3-3 का difference है जो next question है वो है 3.5, 4, 8, 27, question mark 7, 6, 7 इसमें आप देखेंगे 2 से multiply किया है फिर minus 3 किया है फिर 3 से multiply किया है minus 4 किया है फिर 4 से multiply किया है minus 5 किया है फिर 5 से multiply किया है minus 6 किया है फिर 6 से multiply किया है minus 7 किया है तो इस हिसाब से इसका answer हो जाएगा 139 next fourth question है 1, 4, 9, 18 और 35 इसमें first difference आप देखेंगे 3, 5, 9, 17, 33 का है और difference आफ देखेंगे तो 248, 16 है यानि अगला जो difference होगा 32 होगा तो इस तरह से इसका answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा 68 next and last question है number series का 5, 7, 4.5, 6 और 11 इसमें आप देखेंगे multiply किया है 0.5 से फिर 1 जोड़ा है फिर multiply किया है 1 से फिर 1.5 एड़ किया है फिर multiply किया है 1.5 से फिर 2 एड़ किया है फिर अगली बार multiply किया है 2 से और 2.5 एड़ किया है तो इस तरह से इसका अगला जो term आएगा वो आएगा 24.5 तो दोस्तों ये था आई-वी-पी-ए-स-ार-ार-वी के number series के question तो अगर ये वीडियों आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करिए और ज़्यादस ज़्यादा इसे शेयर किजिए अगर आपने मेरे चनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद